Hello student, last time हमने पाठ एक, हम सब सुमन एक उपवन के कविता की रीडिंग की, उसका अर्थ समझा। आज हम पाठ दो, भारत का अभिनंदन के बारे में बात करेंगे। अभिनंदन वर्तमान के बारे में आप हम सभी जानते हैं कि वो इस देश के बहादुर सैनिक हैं। इनके बारे में जानकारी लेंगे। अभिनंदन वर्तमान जो हैं 19 जून 2004 में वायुसेना में फ्लाइंग अफसर के पद पर नियुक्त हुए थे। तभी से वे अपनी सेवाएँ वायुसेना को दे रहे हैं। इनकी ट्रेनिंग भटिंडा हलवारा के आईएएफ सेंटर में हुई थी। मिग ट्वेंटी वन वाइस चलाने से पहले वह सुखोई थर्टी चलाते थे। इनकी बहादुरी के लिए इन्हें वीर चक्र दिया गया और भगवान महावीर अहिंसा पुरस्कार भी इन्हें मिला है। इस पाठ में अभिनंदन वर्तमान के पराक्रम के बारे में बात की गई है। अब हम पाठ को समझेंगे। बच्चों, आपने अपने दादा दादी, नाना नानी से वीरता की ऐसी बहुत सी कहानियाँ सुनी होंगी जिनके नायक काल्पनिक होंगे। वीरता यानी बहादुर, नायक यानी हीरो, काल्पनिक यानी इमेजन। परंतु आज हम आपको वीरता की ऐसी सच्ची कहानी बताएँगे जो आपने अपने कभी नहीं सुनी होगी। इस कहानी के नायक अभिनंदन वर्तमान ने अपनी बहादुरी से दुश्मनों को धूल चटा दी थी। आप लोगों ने अपनी नानी नाना, नानी और नाना से वीरता की कई कहानियाँ सुनी होंगी, लेकिन जो उसके हीरो होते थे वो बहुत काल्पनिक होते थे। लेकिन इस पाठ में अभिनंदन वर्तमान के बारे में जो बात कही जा रही है वो रियल हीरो हैं, वो हमारे देश के वीर सैनिक हैं, उनकी बहादुरी के बारे में हम बात कर रहे हैं। सत्ताईस फरवरी 2019 को सुबह करीब 10 बजे पाकिस्तान ने अपने लड़ाकू कुछ विमान भारत की सीमाओं की ओर भेजे।
पाकिस्तानी सीमाओं के इस बेड़े में अत्याध, अत्याधुनिक विमान एफ़ सिक्स एफ़ सिक्सटीन भी थे। अत्याधुनिक माने आज के समय के। एफ़ सिक्सटीन यानी बहुत ही जिनमें मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, वो वाले लड़ाकू विमान थे। कहा जाता है कि अमेरिका में बने एफ़ सिक्सटीन दुनिया के सबसे आधुनिक लड़ाकू वाहन है। जो एफ़ सिक्सटीन विमान हैं, वो अमेरिका में बने हैं और वो पूरे वर्ल्ड के, दुनिया के सबसे मॉडर्न टेक्नोलॉजी के विमान हैं। इस सुपरसोनिक विमान में बम के साथ साथ कई तरह की मिसाइलें भी लगी हुई हैं। सुपरसोनिक यानी ध्वनि की गति से भी तेज चलने वाला, ध्वनि की गति होती है उससे भी अधिक तेज चलने वाले की उपाधि दी गई है इस विमान को एफ़ सिक्सटीन को, जिसमें कि विमान में बम और कई तरह प्रकार की मिसाइलें लगी हुई हैं। वो विमान हमारे भारत की सीमा की ओर पाकिस्तान में भेज रहे थे और वो बढ़ रहे थे। जैसे ही भारतीय वायुसेना के रडार पर, रडार यानी एक यंत्र जिसका उपयोग आकाश से दूर की वस्तुओं का पता लगा लेना होता है, जैसे ही वो रडार पे पाकिस्तान के लड़का लड़ाकू विमान दिखाई दिए, भारतीय वायुसेना ने MiG twenty one bison Sukhoi thirty और मिराज 2000, मिराज हमारे टिक्कनपुर में ही स्थित हैं, मिराज 2000 उन्हें रोकने के लिए भेजे। उस समय मिग ट्वेंटी वन बाइसन को भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान उड़ा रहे थे। जब वो रडार पे अपने भारतीय सैनिकों ने पाकिस्तान के लड़ाकू विमान आते देखे तो Bison Sukhoi Y twenty one Bison Sukhoi thirty और मिराज दो टू थाउजेंड उन्हें रोकने के लिए भेजे। तब जो मिग ट्वेंटी वन बाइसन जो वो अभिनंदन वर्धमान उड़ा रहे थे। आदेश मिलने के बाद अपना विमान पाकिस्तानी विमानों की ओर मोड़ दिया और उन्हें खदेड़ दिया। विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान को जैसे ही आदेश मिला, उन्होंने अपना विमान पाकिस्तान विमानों की ओर मोड़ कर उनको खदेड़ करने भगाने भगाने के लिए विवश कर दिया। भारतीय सीमा से बाहर जाने के लिए विवश कर दिया, यानी मजबूर कर दिया। इसी बीच उन्होंने मिग ट्वेंटी वन से मिसाइल चलाकर एफ़ सिक्सटीन जैसे अत्याधुनिक विमान को ढेर कर दिया। ढेर कर दिया मतलब गिरा दिया। अपना जो विमान उड़ा रहे थे मिग ट्वेंटी वन, उससे ही चलाकर जो अत्याधुनिक विमान एफ़ सिक्सटीन है, उसको उन्होंने मार गिराया। पाकिस्तानी विमानों का पीछा करते हुए अभिनंदन का विमान भी जल उठा। बचने के लिए उन्होंने पैराशूट के साथ कई हज़ार फुट की ऊंचाई से छलांग लगा दी। जब वो विमान पाकिस्तान विमान का पीछा कर रहे थे तो उस विमान में, उनके विमान में आग लग गई और उससे बचने के लिए उन्होंने पैराशूट का उपयोग किया और पैराशूट से कई हज़ार फुट की ऊंचाई से उन्होंने नीचे की ओर छलांग लगा दी। लेकिन दुर्भाग्यवश यानी बैड लक के कारण उनके कदम पाकिस्तानी सीमा में पड़े, यानी वह पाकिस्तानी सीमा में उतर गए, जहाँ पाकिस्तान के नागरिकों ने उन पर पत्थरों से हमला कर दिया, पत्थरों से हमला बोल दिया। जेब में पिस्तौल होने पर भी अभिनंदन ये सोचकर निहत्थे माने जिनके पास हथियार ना हो, ही उनका सामना करते रहे। उन, उनकी गोली से कहीं कोई निर्दोष व्यक्ति ना मारा जाए। निर्दोष यानी इसका कोई दोष नहीं हो, क्योंकि वो निहत्थे हैं, उनके पास हथियार नहीं है। वो पत्थर से वार कर रहे थे, वो इतने बहादुर थे, उनके दिमाग में तब भी यही बात चल रही थी कि ये लोग निहत्थे हैं, गाँव वाले हैं, नहीं समझ रहे हैं, निर्दोष हैं, इनका कोई दोष नहीं है। हाथ में पिस्तौल होने के बाद भी उन्होंने उन पर कोई हमला नहीं किया। बाद में पाकिस्तानी सेना ने बीच बचाव करके उन्हें बंदी बना लिया। तभी थोड़ी देर में पाकिस्तानी सेना आ गई और उन्होंने उनको अरेस्ट कर लिया, बंदी बनाना अरेस्ट। लेकिन पकड़े जाने से पहले ही अभिनंदन ने समझदारी दिखाते हुए अपने सभी महत्वपूर्ण कागज मुँह में डालकर चबा डाले। जो हमारे सैनिक होते हैं, जब वो किसी भी जंग पे जाते हैं तो उन्हें कई तरह के महत्वपूर्ण कागज़ दिए जाते हैं, जिससे कि वो सभी तरह की महत्वपूर्ण जानकारियाँ उनके पास रहें। वो उनकी जेब में थे। जब अरेस्ट किए गए पाकिस्तानी सेना के द्वारा तो उन्होंने अपनी बहादुरी दिखाते हुए वो जो छोटे छोटे कागज़ थे वो सारे मुँह में डाल के वो अंदर पेट में निगल गए।
अगले दिन ही पाकिस्तानी सेना ने अभिनंदन वर्तमान का एक वीडियो जारी किया, जिसमें उनकी आँखों पर पट्टी बंधी हुई थी और उनके चेहरे पर खून था। इसकी भारत सहित पूरे विश्व ने घोर निंदा की गई, निंदा यानी बुराई की गई। इसके तुरंत बाद पाकिस्तानी सेना ने अभिनंदन का दूसरा वीडियो जारी किया, जिसमें वे चाय पीते हुए पाकिस्तानी सेना अधिकारियों के सवालों का जवाब दे रहे थे। अभिनंदन से भारतीय सेना की महत्वपूर्ण जानकारियाँ जानने की बहुत कोशिश की गई, परंतु उन्होंने कुछ भी नहीं बताया। जब उनको बंदी बना लिया पाकिस्तानी सेना ने तो उनका एक वीडियो जारी करके बताया गया कि ये आपका सैनिक हमारे पास है और उनके चेहरे से तब खून निकल रहा था, उनकी पट्टी बंधी हुई थी और ये सब देख के पूरे विश्व, पूरे वर्ल्ड ने इस चीज़ की निंदा की कि किसी भी सैनिक को बांधकर, बंदी बनाकर आप इस तरह से वीडियो बनाकर नहीं दिखा सकते हैं। तो इस चीज़ की पूरे विश्व ने निंदा की और इसके बाद भी उन्होंने दूसरा वीडियो जारी करते हुए फिर से वही काम किया। तो बहुत इनकी बहुत बुराई हुई पूरे विश्व में। अभिनंदन ने भारतीय अभिनंदन जो थे, उनसे बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारियाँ जानने की कोशिश की गई पाकिस्तानी सेना के द्वारा, परंतु उन्होंने कुछ भी नहीं बताया, वो सब कुछ सहन करके चुपचाप रहे। उधर अभिनंदन पाकिस्तानी सेना के कब्जे में थे, इधर भारत सरकार उनकी सकुशल रिहाई के लिए अपने स्तर पर काम कर रही थी। टीवी पर आँखें जमाए भारत के निवासी भी उनसे उनसे संबंधित पल पल की खबरें देख रहे थे और उनके लिए प्रार्थना कर रहे थे। हम सब जो थे, ये सब चीज़ें टीवी पर देख रहे थे और हम लोग भी उनकी रिहाई के लिए, उनके छूट जाने के लिए प्रार्थना कर रहे थे कि वो किसी भी तरह उनकी पड़ोसी देश की सेना से छूट के हमारे पास आ जाएँ। भारत सरकार द्वारा बनाए गए दबाव से अतः, अंततः पाकिस्तान को झुकना पड़ा और एक मार्च 2019 की रात को बाघा बॉर्डर बाघा बॉर्डर को हम लोग अटारी बॉर्डर भी कहते हैं। बाघा बॉर्डर पाकिस्तान की साइड है, लेकिन अपनी साइड अटारी बॉर्डर है। पर भारतीय सेना अधिकारियों को अभिनंदन को सौंप दिया।
अभिनंदन के भारत लौटने पर देशवासी ने उनका हार्दिक स्वागत किया। पूरे भारत में खुशियाँ मनाई गई, मिठाई बांटी गई। जब अभिनंदन भारत लौटे तो देशवासी ने हृदय से उनका स्वागत किया, हार्दिक मान्य हृदय से स्वागत किया और पूरे देश में मिठाई बांटी गई। बच्चों, साहस की मूर्ति अभिनंदन वर्तमान का जन्म 21 जून उन्नीस सौ तिरासी को भारत के तमिलनाडु राज्य में हुआ था। अभिनंदन वर्तमान 19 जून 2004 में वायुसेना में फ्लाइंग ऑफिसर के पद पर नियुक्त हुए थे और तभी से वे देश को अपनी सेवाएँ दे रहे हैं। बच्चों, आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि अभिनंदन का परिवार तीन पीढ़ियों से, यानी तीन जनरेशन से ये इनका परिवार वायुसेना की सेवा में है, उन वायुसेना से जुड़ा हुआ है। न सिर्फ उनके पिता श्री एस वर्तमान भारतीय वायुसेना में एयरफोर्स एयर मार्शल के पद से रिटायर्ड हो चुके हैं, बल्कि उनके दादाजी भी दूसरे विश्व युद्ध के समय भारतीय वायुसेना में थे। उनकी पत्नी तन्वी मारवाह भी वायुसेना में रह चुकी हैं। अभी अभिनंदन के भाई भी वायुसेना में कार्यरत हैं। यही कारण है कि वीरता और शौर्य अभिनंदन के रग रग में दौड़ता है। अभिनंदन वर्तमान को भारत सरकार ने युद्ध काल में बहादुरी के लिए दिया जाने वाला तीसरा सबसे बड़ा सैन्य सम्मान वीर चक्र देकर सम्मानित किया। भारत भारतीय गवर्नमेंट ने, भारतीय गवर्नमेंट ने उनको वीर चक्र से सम्मानित किया। अंत में एक और बात, आज भी दुनिया इस बात से हैरान है कि आखिरकार विंग कमांडर अभिनंदन ने कैसे कई साल पुराने मिग 21 बाइसन से आज के अत्याधुनिक एफ़ सिक्सटीन विमान को मार गिराया था। परंतु हम जानते हैं कि यह उनकी इच्छा शक्ति, कौशल, साहस और देश के लिए स्वयं को बलिदान कर देने वाले जज्बे के कारण संभव हुआ था।